हेलो दोस्तों, बिहार दरोगा एग्जाम से संबंधित ऑफिशियल वेबसाइट पर बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्कीस जनवरी 2022 आज के डेट का यह नोटिस है। तो चलिए इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं और देख लीजिए इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है। साथ ही आप सभी pt exam का वेट कर रहे हैं, रिजल्ट कब दिया जाएगा तो इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग महत्वपूर्ण सूचना विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार बीस, यह जो संबंधित है बाईस सौ तेरह पोस्ट से, यह भर्ती अगस्त 2020 में आई थी और pt प्रारंभिक परीक्षा 26 दिसंबर 2021 को लिया गया है। और आप सभी pt result का वेट कर रहे हैं तो result कब दिया जाएगा इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। यहाँ पर आप देखिएगा विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार बीस, इसके बाद यहाँ पर है बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी बीपीएसएससी पटना द्वारा पुलिस अवर निरीक्षक, सब इंस्पेक्टर एवं परिचारी सार्जेंट के रिक्त पदों के विरुद्ध जारी किए गए विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार बीस के क्रम में दिनांक 26 दिसंबर 2021 रविवार को संयुक्त प्रारंभिक लिखित प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की गई थी। तो pt exam जो है 26 दिसंबर 2021 को लिया गया है दो पाली में और इसमें टोटल जो फॉर्म फिलअप हुआ छः लाख अस्सी हज़ार। अब यहाँ पर pt का रिजल्ट दिया जाएगा वैकेंसी का 20 गुना, तो टोटल जो सीट है बाईस सौ तेरह, बाईस सौ तेरह का 20 गुना लगभग चौवालीस हज़ार कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा pt exam में। फिर इसके बाद मेंस एग्जाम होगा, फिर फिजिकल होगा और मेरिट इसमें मेंस एग्जाम के आधार पर मार्क्स के आधार पर बनता है। इसके बाद है परीक्षा के उपरांत जांच के क्रम में पाया गया कि कई अभ्यर्थियों ने एक से अधिक आवेदन पत्र भरा है जो विज्ञापन की शर्तों का उल्लंघन है। अतः आयोग द्वारा ऐसे सभी अभ्यर्थियों छः सौ बिरासी टोटल ऐसे कैंडिडेट है कि आवेदन पत्र अस्वीकृत किए जाते हैं, रिजेक्ट किया जाता है। इन अभ्यर्थियों को रोल नंबर निम्नांकित है। अगर इसमें आपका रोल नंबर है तो आपका रिजल्ट अब नहीं आएगा। रीजन यहाँ पर यही है कि बीपीएसएससी आयोग की ओर से विज्ञापन में स्पष्ट कहा जाता है कि अगर आप एक से अधिक आवेदन करते हैं, ये सिर्फ दरोगा एग्जाम में लागू नहीं है, सभी एग्जाम में लागू रहता है कि अगर आप एक से अधिक आवेदन करते हैं तो आपके आवेदन पत्र को रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ऐसे यहाँ पर छः सौ बिरासी कैंडिडेट है और बीपीएसएससी आयोग का यही पैटर्न है कि एग्जाम लेने के बाद रिजेक्ट लिस्ट जारी किया जाता है। पिछली बार भी 28 जनवरी 2020 को pt exam का रिजल्ट दिया गया था, तो एक दस दिन पहले यहाँ पर 18 जनवरी को रिजेक्ट लिस्ट जारी किया गया था। इसके बाद यहाँ पर 10 दिन के बाद रिजल्ट जारी किया गया था। अगर इसमें आपका रोल नंबर है तो अगर आपका कितना भी अच्छा मार्क्स आया अब आपका रिजल्ट नहीं आएगा और यहाँ पर आपने विज्ञापन की शर्तों को उल्लंघन किया, इस कारण से यहाँ पर आपको रिजेक्ट किया गया है। तो विज्ञापन में स्पष्ट लिखा हुआ रहता है कि आपको एक से अधिक आवेदन नहीं करना है, आप सिर्फ एक ही आवेदन फॉर्म फिलअप कीजिए। अब आप सभी pt result का वेट कर रहे हैं तो रिजल्ट कब दी जाएगी, तो पिछली बार का पैटर्न देखिएगा तो 18 जनवरी 2020 को रिजेक्ट लिस्ट जारी किया गया था। रिजेक्ट लिस्ट जारी किया जाता है ओएमआर सीट स्कैनिंग होने के बाद, वैसे ओएमआर सीट स्कैनिंग होने में 20 दिन का लगभग समय लगता है, तो सभी कैंडिडेट का ओएमआर सीट स्कैनिंग हो गया होगा और फाइनली यहाँ पर 21 जनवरी को लिस्ट अपलोड किया गया रिजेक्ट लिस्ट। और पिछली बार देखिएगा तो 18 जनवरी को रिजेक्ट लिस्ट जारी किया गया था, फिर 10 दिनों में 28 जनवरी को रिजल्ट दे दिया गया था। इस बार भी अब अधिक समय मैक्सिमम यहाँ पर 10 दिन का लगेगा, तो यानी 28 से लेकर के महीने के लास्ट तक, 28 तारीख को शुक्रवार है तो ज़्यादा उम्मीद है कि 28 जनवरी को ही रिजल्ट दे दिया जाएगा। अगर 28 तारीख को नहीं आता है तो 31 तारीख को सोमवार है, तो सोमवार को फिर ऑफिस खुलेगा और इसी तरह से रिजल्ट दे दिया जाएगा। नहीं तो रविवार शाम में हर बार यही होता है कि पहले न्यूज़पेपर में रिजल्ट दिया जाता है और कटअप बताया जाता है, तो हो सकता है कि रविवार को शाम तक आ जाए न्यूज़पेपर में और अगले दिन जब ऑफिस खुलेगा तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा। तो अब आप लोगों को ज़्यादा दिन वेट नहीं करना पड़ेगा, दस दिनों में अब रिजल्ट आ जाएगी। और यहाँ पर आंसर की को लेकर डाउट है, तो इस बार बहुत कम चांस है कि आंसर की जारी किया जाएगा। वैसे न्यूज़ में आया था तो हम आप लोगों को वीडियो बना कर दिए थे जिससे आयोग पर दबाव बने और आंसर की जारी होती। इसका ये होगा कि अब अगली बार जो भी परीक्षा ली जाएगी, और इस बार बहुत ज़्यादा स्टूडेंट भी मांग किए थे, सबों का यही मांग था कि क्वेश्चन पेपर आंसर की दिया जाए। और भविष्य में जो भी दरोगा की भर्ती आएगी तो उसमें आप लोगों को आंसर की और क्वेश्चन पेपर जरूर देखने को मिलेगा। तो अगर आप आवाज़ उठाते तो यही होता है कि भर्ती प्रक्रिया में सुधार होता है और इसका फायदा आगे जरूर मिलता है। तो आंसर की इस बार कम चांस है, इस बार डायरेक्ट रिजल्ट दिया जाएगा। अगली बार आप लोगों को आंसर की और क्वेश्चन पेपर जरूर देखने को मिलेगा। वैसे अगर आयोग चाहेगा तो अभी भी जारी कर सकता है, सभी कैंडिडेट का O M R sheet scan copy official website पर अपलोड कर दे और इसके बाद यहाँ पर आंसर की दिया जा सकता है, लेकिन कम चांस लग रहा है, डायरेक्ट अब दस दिनों में रिजल्ट दे दी जाएगी। तो यहाँ से आप लोगों को सब कुछ क्लियर समझ में आ गया, रिजल्ट कब दी जाएगी और इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है।